नमस्कार, मैं प्रिया राज और आप देख रहे हैं ek news 24। चुनावी दौर के बीच एक नाम काफी चर्चे में था। जी मैं बात कर रही हूँ सारण सीट से हारने वाली उम्मीदवार की बात कर रही हूं मैं, रोहिणी आचार्य। जी हाँ, लालू यादव की बेटी। जिस तरह से लालू यादव बिहार में और जहां भी गए अपने भाषण की वजह से काफी चर्चे में रहे, वहीं रोहिणी आचार्य अपने हार की वजह से काफी चर्चे में आ गई हैं। कहा जाता है कि जीत का डमरू बजता है और हार का आतंक बजता है। इस तरह से रोहिणी आचार्य काफी चर्चे में आ गई है। तो इसी बीच उन्होंने फैसला लिया था, वो सिंगापुर जा रही हैं, जिसे लेकर लोगों का कहना है कि चुनाव हारने के बाद मैदान छोड़ के भाग क्यों रही हैं। उस पर रोहिणी आचार्य ने अपनी बातें लोगों से कही। आइए हम आपके बीच साझा करते हैं। बिहार की सारण सीट से चुनाव हारने के बाद आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव की छोटी बेटी रोहिणी आचार्य सिंगापुर के लिए रवाना हो गई है। हालांकि उन्होंने बताया है कि वो 10-15 दिनों के लिए ही सिंगापुर जा रही है और वहां से वापस आ जाएंगी और सारण की जनता की सेवा के लिए मौजूद रहेंगी। इस दौरान उन्होंने सिंगापुर जाने की वजह भी बताई। रोहिणी आचार्य ने सिंगापुर जाते समय एयरपोर्ट पर ही मीडिया से बात करते हुए कहा कि वो अपने बच्चों से मिलने जा रही हैं। उन्होंने कहा कि हम 10-15 दिन में वापस आ जाएंगे। वहीं सारण की जनता की सेवा के लिए अपने कार्यकर्ताओं को धन्यवाद के लिए मोदी सरकार में बिहार को बड़े मंत्रालय नहीं मिलने पर कहा, सच्चाई सामने आ गई है। वहीं विपक्ष तो यही बोलता था, जनता अब डिसाइड करे। जनता से इतने झूठे वादे किए, ठन ठन गोपाल बना दिया है बिहार की जनता को। जनता भी पैच, बिहार की जनता भी कह रही है कि हमें झुनझुना पकड़ा दिया है। इति, इसी बात पर नीतीश को लेकर के रोहिणी आचार्य ने कुछ बयान जारी किया है, हम आपके बीच साझा कर रहे हैं। नीतीश जी को अपने साथ कब ला रहे हैं, इस सवाल के जवाब में लालू की बेटी ने कहा कि हम उन्हें क्यों लेकर आएंगे, वो बड़े हैं, हम उनसे आशीर्वाद ले रहे हैं। अब वो कब आएंगे ये तो वही बताएंगे, हम लोग तो उनके बाल बच्चे हैं, उनसे आशीर्वाद मांग रहे हैं। इतना ही नहीं, आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू के शपथ ग्रहण में नीतीश के नहीं जाने को लेकर जब रोहिणी से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि तबीयत खराब होगा उनका, उन्हें आराम करने दीजिए। वहीं तेरह हजार वोटों से चुनाव हारने वाली रोहिणी आचार्य के बारे में बात किया जाए तो सारण से पहली बार चुनाव में उतरी रोहिणी आचार्य बीजेपी प्रत्याशी राजीव प्रताप रूडी से हार गई, जहां रूडी को चार लाख इकहत्तर हजार सात सौ बावन वोट मिले थे, वहीं रोहिणी आचार्य को चार लाख अंठावन हजार इक्यानवे वोट मिले। रोहिणी आचार्य तेरह हजार छह सौ इक्यासठ वोटों से चुनाव हार गई थी। तो जैसा कि अभी आपने सुना कि जब मीडिया ने उनसे पूछा कि आप सिंगापुर क्यों जा रही हैं, क्या आप मैदान छोड़ करके वापस भाग रही हैं, तो इस पे रोहिणी आचार्य ने कहा कि जी नहीं, मैं सिंगापुर अपने बच्चों से मिलने जा रही हूं और मैं 10-15 दिन में वापस सारण आऊंगी। सारण की जनता के लिए मैं हमेशा मौजूद रहूंगी और इतना ही नहीं, मैं आशीर्वाद लेती रहूंगी। ये हमारी जनता है, ये मेरा देश है। मैं इस मैदान को छोड़कर बिल्कुल नहीं भाग रही हूँ। मैं सिंगापुर किसी कार्य से जा रही हूँ, अपने बाल बच्चों से मिलने जा रही हूँ।
तो जिस तरह से आपने सुना कि किस तरह से रोहिणी आचार्य ने अपनी बात को साझा किया मीडिया से, इसी बीच तमाम खबरों के साथ आप हमारे साथ जुड़े रहिए ek news 24 पर। अगर आप हमें YouTube पे देख रहे हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे फेसबुक को देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक को फॉलो और लाइक कीजिए। धन्यवाद।